ये सीधी तस्वीरें आपको दिखाई जा रही हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी बीजेपी मुख्यालेप पहुच चुके हैं और प्रधान मंत्री का स्वागत यहाँ पर आप देख सकते हैं मोदी जी को जै स्री राम मोदी जी विकास करो तो बीजेपी मुख्यालेप पहुच चुके हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी और बीजेपी के राश्य अद्यक्ष जेपी नडड़ा फूलों के साथ उनका स्वाकत करते हैं सीधी तस्वीर हर्याणा में जो अब प्रत्याशित जीत मिली है तीसरी बार जीत की हैट्रिक लगाई है बीजेपी ने इसी का जशन आज हर्याणा में देखने को मिला और कारेकरताओं का अभार जताने के लिए जनता का अभार जताने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी मुख्याले पहुच चुके हैं हम सब नारा दे रहे हैं हर्याणा की जीत हमारी है उसके साथ साथ नारा देना है हर्याणा की जीत हमारी है महाराज जारकन की भी बारी है महाराज जारकन की बारी है हर्याना की जीत हमारी है एक बार महाराज की बारी एक बार जारकन की बारी एक बार दिल्ली की बारी ऐसा करेंगे ठीक है? शुरुआत दिल्ली से हर्याना की जीत हमारी है अब जारकन हर्याना की जीत हमारी है अब हर्याना की जीत हमारी है फुलो सत्यपती शिवाजी महराज की बारेश महस्ता की पहले दिल्ली बाद में जारकंड फिर महराज पहले अर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है एक बार दिल्ली बोलना है एक बार जारकंड एक बार माराज जो दिल्ली बोलेगा उसको टिकेट नहीं मिलेगा हर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है अर्यारा की जीत हमारी है बारेश महत्ता की मोदी जी विकास करो मोदी जी विकास करो देश तुमारे साथ है मोदी जी विकास करो मोणी जी विकाज करो मोणी जी को जैसिराम बाज़ पाज इन ऴबाज बाज़ पाज इन ऴबाज हमारे लोक अप्रिया प्रदानमंत्री आदेनिया मोदी जी और आदेनिया अद्जिक जी हम सब को मिलने के लिए मोदी जी को जैस्री राम मोदी जी को जैस्री राम मोदी जी को जैस्री राम मोदी जी विकास करो मोधी जी विकाथ करो हर्याना की जीत हमारी है हर्याना की जीत हमारी है बारच मत्था की मोधी जी को जैस्री राम मोदी जी को जैस्री राम नड़ादी को जैस्री राम मोदी जी विकास करो मोदी जी विकास करो मोधी जी भी करो दुनिया के लोक प्रिय राज नेता हमारे देश के लाड़ने प्रदान मंत्री आदरिय मोधी जी का मंच पर आधमन हो रहा है मैं आधनिय राष्टिय अध्यक जगत्प्रकाश नड़ा जी से नमना नुरोग करता हूँ कि आधनिय प्रदान मंत्री जी का पच्का पहना कर स्वाज़त करे और इस स्वागत के बाद पुरी देश की जन्ता की ओर से आधनिय नड़ा जी आधनिय रख्शा मंत्री और आधनिय घ्रा मंत्री एक पुश्पमाला पहना कर इस जीत पर जिनके नेत्रुतों में ये जीत हमने हासिल की उनका बहुत बहुत अभिनन करेंगे अभ्ये घर्योटों मत्री जीत हमने जीतमे भाद करो जीतमें पहन लीम पहन लीटों पॉसके षके आज के हर्याना और जम्बु कश्मीर के चुनाओं में बारेश मता की बारेश मता की बारेश मता की सब अपना अपना स्थान गरन करेंगे आज जो एक बड़िया जीत हर्याना और जम्बु कश्मीर में जिनके नेत्रुतों में हमने प्रात की है वो आज यहां मौजूद है और जिनके मारदाशन में हमने यह चुनाओं लड़ा ऐसे आदेलिया राष्टी अध्यष मारणिया जगर्षपकाई नड़ाजी से मैं नमन निवेदन करता हूँ कि वो हम सब को आकर यहां सम्मूदित करें बोलिए भारत माता की है भारत माता की है भारत माता की है आज के इस आभार कारकरम में हम सब के बीच में उपस्थित हम सब के येशस्वी नेता भारत के येशस्वी प्रधान मंत्री आदर्निय श्री नरेंडर मोदी जी भारत के रक्षा मंत्री आदर्निय श्री राजनाज सिंग जी भारत के ग्री मंत्री आधनेशी अमित भाई शाजी यहां उपस्षित हमारे मंत्री मंडल के सभी वरिष्ट दस्यगंड पदादिकारी और इतनी बड़ी संक्या में इकत्राए देवियों और सज्जनों मीडिया के मेरे साथी आज यहां प्रदान मंत्री मोदी जी के नित्रत में जो जीत हासिल हुई है उसके आभार कारक्रम में जनता को आभार देने के लिए हम सब लोग यहां उपस्सित हुए है मैं सबसे पहले तो अपनी और से और आप सब लोगों की और से और करोड़ों लोग जो मीडिया के माद्यम से इस कारक्रम में शामिल हुए है उनकी और से आजरनिय अप्रदान मंत्री जी को इस कारिक्रम में आने के लिए उनका हार्दिक अभी नंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ मित्रो यह जो जीत हर्याना में हमने हासिल की और जो जम्मू कश्मीर में भी हमने अपना वोट शेयर बढ़ाया यह सब आदर्णिय अप्रण मंतरी मोदी जी के नित्रत में जो जनता ने विश्वास व्यक्त किया मत व्यक्त किया यह उसका परिणाम है कि आज जब कॉंग्रेस के लोग हर तरीके से जूट फैलाने में लगे थे उस समय जनता ने उनकी एक नहीं सुनी और आदर्णिय अप्रण मंतरी मोदी जी के नित्रत में फिर से टीसरी वार हर्याणा में सरकार बनाई यह हम सब को ध्यान में रखना चाहिए आपका अधक परिश्रम आपका अधक प्रयास और आपने जिस तरीके से भारत की जनता को एक टाकत देने का काम किया जिस तरीके से आपने देश के परिस्टियों को बदलने का प्रयास किया उन सब के उपर यह हर्याणा की जनता ने फिर से मुहर लगा करके बता दिया है कि भार्टिय जन्ता पार्टि के साथ आपके निटुट में सारी जन्ता खड़ी है कल आपने अपने जीवन के 23 वर्ष प्रहान प्रशासत के रूप में अविरल लगातार बिना किसी ब्रेक के 23 वर्षों से 13 वर्ष बुक्य मंत्री के रूप में और 10 वर्ष पूरे करते हुए प्रधान मंत्री के रूप में प्रधन प्रधान सेवत के रूप में आपने सेवा की और आज हर्याना के नतीजों ने बता दिया कि आपके अथक प्रयास आपका परिश्रम आपने बिना रुके हुए बिना ब्रेक लगाए जो भारत की जनता की सेवा की है और जो भारत के मजाज बना है वह मजाज हर्याना ने उसको पूरा किया है और वह मजाज को दर्शाता है आपने पिछले 23 सालों में जिस कारकरता भाव से जिस समर्पन भाव से देश की तस्वीर को बदलने के लिए अथक प्रयास किया है यह उसका नतीजा है कि आज हम हर्याना हो चाहे देश का मिजाज हो वह हम देखते हैं वह मोदी में है और यह बात फिर से सावित होती है कि मोदी है तो मोदी है तो और यह मोदी की गारंटी है इसको भी हमको समझना चाहिए मित्रों हम सब को जानना चाहिए कि आदरनिया प्रधान मंत्री जी ने देश की राजनीती की रिवायत को बदर डाला है हमने देख में राजनीती देखी है दस साल पहले हम देखते रहे हैं कॉंग्रेस जाती वाद को आगे बढाती रही है कॉंग्रेस भाई भतीजा वाद को आगे बढाती रही है और आज़नि में जाती वाद में लोगों को बाटने में कोई कसे नहीं छोड़ रही है हमने देखा है किस तरीके से परिवाँ रवाद को कॉंग्रेस बार्टी ने बढ़ाया किस तरीके से भरेश्टा शार पंपा जहां कॉंग्रेस है वहां करप्शन है, जहां कॉंग्रेस है, वहां कमिशन है, जहां कॉंग्रेस है, वहां क्रिमिनलाइजेशन है, ये तीनों सी कॉंग्रेस के साथ जुड़ते हैं, ये हमको समझना चाहिए, लेकिन आपने इस रिवायत को बदला, भरश्चा चार को जर्मूल से समथ करने कर किय वहीं भाई बतीजावाद, वहीं परिवारवाद, और इन सब को धत्ता दिखाते हुए, आपने विकासवाद को आगे बढ़ाया, और विकासवाद के साथ आपने देश को जोड़ा है, यह सरकार, यह प्रो एक्टिव सरकार है, आपके नेत्रतु में चलने वाली सरकार, यह रिस्पॉंसिव सरकार है, यह अकाउंटेबल सरकार है, यह सरकार अपने से आगे बढ़ करके जटा की सेवा के लिए लगी रहती है, और यह उत्तरदाई, दायतों के बोज से पूरी जिम्मेवारी को निभाने वाली सरकार है, इसलिए अकाउंटेबल सरकार, रिपोर्ट क भी जूट बोलना था बोला लेकिन एक नहीं सुनी और हर्याना में आपको सबक सिखा दिया और जन्ता ने बीजेपी को महर लगा दिया ये भी हमको जान दिया हमें खुशी है आपके नेत्रतु में एक से एक रिकॉर्ड बन रहे हैं अगर उत्राखन में हमने दूसरी वार लगातार सरकार बनाई उत्तर प्रदेश में दूसरी वार लगातार सरकार बनाई गुआ में तीसरी वार लगातार सरकार बनाई तो हापके नेत्रतु में हर्याना में भी जब से प्रदेश बना है पहली वार लगातार तीसरी वार सरकार बनी मुझे याद है आप हर्याना के प्रभारी होते थे हर्याना के साथ साथ आप हिमाचल के प्रभारी होते थे हिमाचल के हर्याना के आपने जिला जिला कस्बा कस्बा घूमा कोई ऐसा कारे करता नहीं है जिसको आप नाम से नहीं जानते और आपने वहाँ पर हर्याना में भारतिय जन्ता पार्टी को सशक्त करने की नीव रखी थी मुझे याद है कि आपने एक विचार बैठक सोलन में बुलाई थी हर्याना के सभी पदादिकारियों को आपने वहाँ बुलाया था तीन दिन बैठ करके आपने योजना बनाई थी उस योजना पर हर्याना में हम आगे बढ़े और आज आपके नेचुत में हर्याना भारतिय जन्ता पालिटी का गर्ण बन गया है और बे रोग टोक बे रोग टोक तीसरी वार लगातार सरकार बन रही है मैं यहाँ यह भी पताना चाहता हूँ कि आपके नेचुत में हर्याना में हमारा स्टीक शेयर भी बढ़ा है और हमारा वोट शेयर भी बढ़ा है यह जो बोलते थे जिनके मन में लड़ू फूट रहे थे उनको घर पे बैठा दिया और बिल्कुल सही है आपने कहा यह जो जलेवी के अंदाज लेकर के बैठे थे वो उनको खाने को नसीब नहीं हुई यह हमारा वोट शेयर भी बढ़ा हमारे स्टीक शेयर भी बढ़ा और सबसे बड़ी बात यह है कि दलित भाईयों में हमारी स्टीकों में भी इजाफा हुआ और उसमें भी हम आगे बढ़े हर्याना आज युवाओं के लिए चिसानों के लिए दलित भाईयों के लिए मेहिलाओं के लिए सबसे पसंदीदा पार्टी है तो वो भारतिय जनता पार्टी है और कमल का निशान है यह आगे बढ़ेगा यह जीत विक्सित भारत के कम संकल्प की जीत है और उसके प्रती हमारे समर्पड की जीत है यह जीत जहां वो समाज को विल्टन में डाल करके समुदाय को तोड़ने का प्रयास कर रहे थे वहां सभी को साथ लेकर के चलने का काम मोदी जी के ने तुत में सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास इसको आगे बढ़ाया है और कॉंग्रेस पार्टी ने जूट पहलाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी थी लेकिन हर्याना की जंता ने एक भी नहीं सुनी एक भी ने थे मैं हर्याना के बारे में एक बात और बताना चाहता हूँ एक हमारी यहां की कटर बैमान पार्टी भी है कटर बैमान पार्टी यह नब्बे की नब्बे सीटों पर लड़े थे और नब्बे की नब्बे सीटों पर जमाना जब करा ली ये परिस्टिती होगे जम्मू कश्मीर में भी जम्मू कश्मीर में भी हमारी पिछली वारते सीटे अधिकाई है और हमारा गोट शेर भी बढ़ा है और समय दूर नहीं है कि वहाँ भारतिय जनता पार्टी है तो धारा 370 वापस हुई है और हमेशा वापस रहेगी इस बात का पूरा विश्वाश इसलिए मैं आप सब को आपके माद्यम से सभी कार्यकरताओं को धन्यवाद देना चाहता हूँ आप सब के माद्यम से हर्याना की जनता जम्मू कश्मीर की जनता का आभार व्यक्त करना चाहता हूँ और पाइट्री के कार्यकरताओं से आवान करताओं क्या पूरी ताकत के साथ जुड़ जाईए आगे हमने माराश्ड भी जीतना है आगे हमने जारकन भी जीतना है और हमने दिल्ली में भी कमल खिलाना है और इसलिए आप सब लोगों से मैं भन्यवाद देता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ प्रणान मंत्री मोदी जी का पुना उनको अविनंदन करता हूँ और उनको विश्वाश दिलाता हूँ कि पार्टी को आगे बढ़ाने में आपके निसुत में हम सब कारे करता मिलकर के कोई कसा नहीं छोड़ेंगे और आगे बढ़ाएंगे और आपके निसुत में एक पर एक जीत हासिल करते चले जाएंगे इनी शब्दों के साथ मैं आपके और पुना पुना आपके आने पर आपका अभिनंदन और आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद 2047 में विकसी भारत जो देखना चाते हैं ऐसे सब लोगों के उर्जा स्रोथ हमारे देश के प्रदार मंत्री आदेलिय मोदीजी से मैं नमर भी निवेजन करता हूं कि वो पूरी देश की जनता को संबोदित करें भारत माता की हम सब ने सुना है हम सब ने सुना है जहां दूद दही का खाना वैसा है अपना हरियाना हरियाना के लोगों ने फिर कमाल कर दिया है और कमल कमल कर दिया है साथ्यों आज नवरात्री का छथा दिन है मा काच्यायनी की आराधना का दिन है मा काच्यायनी शेर पर विराजमार होकर हाथ में कमल को धारण किये हुए है हम सभी को आशिर्वाद दे रही है ऐसे पावन दिन हरियाना में तीसरी बार लगातार कमल खिला है गीता की धर्टी पर सत्य की जीत हुई है गीता की धर्टी पर विकास की जीत हुई है गीता की धर्टी पर सुशासन की जीत हुई है हर जाती हर वर्क के लोगों ने हमें वोड दिया है साथियों जम्मु कश्बीर में दसकों के इंतजार के बाद आखिर कर शांती पुर्वक चुना हुए बोटों की गिंटी हुई नतीजे आए ये भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्बीर के लोगों ने नेशनल कानफरंस उनके गड़ बंदन को जादा सीटे दी है मैं उन्हें भी सुपकामराई देता हूँ बोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें बोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उबरी है मैं हर्याना और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन करने वाले सभी उम्मिद्वारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं हर्याना और जम्मु कश्मीर की जनता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करता हूँ को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हर्याना की ये जीत कायर करताओं के अथाग परिशम का परणाम है हर्याना की ये जीत नड्या जी और हर्याना की टीम के प्रयासों की जीत है हर्याना की ये जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्री जी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हर्याना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हर्याना की जन्ता ने नया इतिहास रख दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हर्याना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्ज़ों ने इस राज्य का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्य के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा इंदुस्तान जानता है एक जमाना था हर्याना के इन दिग्ज़ लेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था हर्याना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दफ चुनाव में हर्याना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हर्याना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पुर्व है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कार्यकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कार्यकाल पुरा करने वाली किसी सरकार को हर्याना में फिर से मोका मिला हो तो ये भारतिये जनता पार्टी को तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढाई बलकि हमें सीटे भी जाजा दिया है और वोट सेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हर्याणा के लोगों ने छप पर फाड़ कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी साथियों भाजपा दुनिया का सिर्प सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे जादा दिलों में भी बसी हुई है हर्याणा में जन्ता ने विकास के मुद्धे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेस के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्ध प्रदेश की जन्ता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आसिरवात बनाए हुए है अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज थापित करने वाली भाजपा ने की सरकार को लोग बार बार मौका दे रहे हैं असम, त्रिपूरा और उत्राखन में लगातार डोट्टम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ, कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार, कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है जो सरकार में थे, कितने साल पहले वो दुबारा आये थे करीब तेरा साल पहले, दोहजार ग्यारा में असन में उनकी सरकार लोटी दिवागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जान करके हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राज्य है जहां कॉंग्रेस कभी साट साल पहले महां थी कहीं पर पताफ साल पहले थी कहीं पर चाली साल पहले थी पताफ पताफ साट साल से वो सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निका दिया कॉंग्रेस को गुषने नहीं दिया बेश के ज़ादातर राज्जी के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बॉड लगा दिया पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको गोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका दिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाउं पर लगाने से नहीं चक्ति आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई है जो लोग चांदी नहीं सोने का चंबच मुँ में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइल स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है ये कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछड़ों पर सबसे ज़्यादा अत्याचार किया है ये कॉंग्रेस है जिसने उन्हें इतने दसकों तक रोती पाणी मकान से बंचित रखा ये भो लोग हैं जो सौ साल बाद भी सत्ता मिलने पर कभी किसी दलीत पिछडे आदिवासी को प्रधानमती नहीं बनने देंगे सच्चा ये है कि कॉंग्रेस का परिवार दलीतों पिछडों आदिवासियों इनसे नफ्रस करता है उनसे चीड़ता है इसलिए आज जब दलीत पिछडे आदिवासी सिर्षस्थान पर जा रहे हैं तो इनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी द्यारी देने से साफ इंकार कर दिया उन्होंने दलीतों और पिछडों को भी अप्मानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो डंके की चोट पर कहा कि वो आराख्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछडों को आराख्षन चीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाहती थी हर्याने भी हर्याने भी वो यही करने जा रही थी साथियों कॉंग्रेस भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजक्ता फेला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग अलग बर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोसिस कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याणा के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओवी सी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोसिस हुई क्या क्या प्रपेस्ट नहीं किये गए लेकिन इस समाज ने भी इस सड़ियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को भड़काया इस साजिस को भी हर्याना के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूख संदेश दे दिया है ये देश विरोधी पॉलिटिस नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुड़ होकर वोड़ दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोड़ दिया देश भक्तों को बाटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के बिरूत बाती बाती के सडियंत्र चल रहे है बारत के लोगतंत्र को बारत के अर्षतंत्र को बारत के सामाजी ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर राष्टिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदरी के साथ मेरे प्यारे देश्वास्यों से कह रहा हूँ कि कॉंग्रेज जैसी राष्टिय पार्टी अंके चटे बटे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेले में शामील है देश बक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजीस को भी मुहत तोर जवाब दिया भारत और हर भारतिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजीस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा साथियों आज के चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्ट की है कॉंग्रेस आज पुरी तरह परजिवी पार्टी बन गई है यहां हर्यारा में कॉंग्रेस परजिवी बन कर किसी के साथ नहीं थी अकेली थी तो उसे करारी हार मिली जम्मू कश्मीर में उसकी सहयोगी पार्टी डर के मारे पहले से कहीं कह रही थी कि कॉंग्रेस की बज़ते उसे नुक्षान हो रहा है और आज के नतीजों में भी वही दिखा है आपको याद होगा लोग सभा चुनाव के नतीजों ने भी हमने यही देखा था लोग सभा में कॉंग्रेस जितनी सिटे जीती उनमें आजी सी जादा सिटे वो अपने सयोगों की बज़ से जीती है इसके अलावा जहां सयोग्यों ने कॉंग्रेस पर भरोसा किया वहाँ उन सयोग्यों की ही नईयाद डूब गई कई राज्यों में कॉंग्रेस के खराब प्रदर्शन का खामिया जा उसकी सयोगी पार्टियों को उठाना पड़ा कॉंग्रेस ऐसी परजिवी पार्टी है जो अपने सयोग्यों को ही निगल जाती है साथियों कॉंग्रेस एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर करते हो नफरत करते हो अपनी राष्टिय संसाव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं कॉंग्रेस उस हर चीज की छबी को दुमिल करना चाहती है देश का चुनावायो हो देश की सेना हो हमारी पुलीस हो देश की न्याय पाली का हो कॉंग्रेस हर संस्ता पर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दोरान भी ये लोग इनको सहयोगी दल इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कौड गए सुप्रिम कौड तक गए और किसलिए ताकि ये लोग चुनाव आयोकी सम्वेधानि निस्पक्सा पर बट्टा लगा सके आज भी उन्होंने ऐसा ही काम किया है आज भी कॉंग्रेस ने देश की जंता को गुम्रा करने की कोशिश की है कॉंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है कि हमारी संस्ताओं की निस्पक्सा पर सवाल उठाए उसकी प्रतिश्था पर आगाद करे कॉंग्रेस की यही आदत रही कॉंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी करतूते करतिया रही साथियों जम्मुकस्पी पर इस बार हुआ चुनाओ कई माईनों मैं क्यासिक रहा वहां भारत का संविधान पूरी तरह से लागू होने के बाद यह पहला चुनाओ था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओ में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टिकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूरती से खिला है खिल खिलाया है जिस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नमर में बोट जाले वो हर हिंदुस्तानी के दिल को प्रशासन के हर स्थर पर फिर चाहे वो विदायक हो BDC हो DDC हो हर स्थर पर अब जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जम्मु कश्वीर में संविदान की स्पिरीट और उसकी मर्यादा की पुनः प्रतिश्टा की है बाबा साब अंबेर करको इससे बड़ी सर्धानजली क्या होगी साथियो मैंने विक्षित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ किसान युवा महलाए और गरीब जम्मु कश्वीर हो या हर्याना हम विकास को इनी चार धारों के चार संभों के बल्बुते पर देश को विक्षित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्विक्ता है हर्याना के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे है मुप्त इलाज की सुविदा से लेकर नल से जल और पक्के घर तक हर्याना के गरीब परिवारों को अनेक सुविदाएं मिली है अब हर्याना की भाजपा सरकार गरीब कल्यार के काम को और अधिक गती देगी हर्याना की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लक्ष एकड़म साफ है भाजपा सरकार हर्याना के किसानों की उपच को दुनिया के बाजपारों तक पहुँचाना चाहती है बाजपा जैसा यहां का मोटा राज स्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुँचे यह हमारी प्रतिवध्धता है हर्याना खाने के तेल में आत्मन निर्भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्याना के तिलहन किसानों को भी ज़्यादा लाब होगा साथ यह हर्याना के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाए माने सर में मेनिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुग्राम के स्टार्ट अप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब दुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी खेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नौजवानों के भूमी का बहत बड़ी रहना वाली है किसलिए हर्याना में ये इंफ्रास्टेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपा ने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलप्मेंट आज देश का मिजाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटियों के ससक्ति करान से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के रुपे देश को नेत्रुत्व दिया है अब हर्याना में हजारों लखपती दीदी और ड्रोन दीदी बनाने वाले है लाडों लख्ष्वी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुप्त बहुत लाफ होने वाला है जब माताय बैने आर्थिक रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लाब पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा देश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वोपरी रखती है नेशन फर्स भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबज्ज है केंद्र हो या पिर हर्याना इन दस सालों में भाजपा की सरकार पर ब्रस्टाचार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है बैसे ही हर्याना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रस्टाचार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ पर सिर्फ समर पर भाव से जन्ता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हर्याना के मुख्यमंत्री बाई नाइफ सैनी जी और पुर्व मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारिप करता हूँ भरपूर पसंसा करता हूँ उन्होंने हर्याना के विकास के लिए बहुत मैनत्री है साथियों जब जन्ता ऐसे काम को पुथाई करती है नेक नियत और अच्छी निती को सराती है तब काम करने की उर्जा भी दोगुनी होती है हर्याना ने भाजपा सरकार को प्रोट्साहित किया है जम्मु कश्मिर ने भी भाजपा को प्रोट्साहित किया है यह अशिरवाद हमें और भी अतिक महनत कर लिए प्रेडित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु केश्वीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रज़ेश से बहुत बहुत साधुवाद करता है आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बनाने का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील केपिटल बनाने के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मक्सद करोडों लोगों को गरीबी से बाहर निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पुरे देश को फिर ये भरोसा देता हूँ कि आने वाले पांच साल और तेज विकास के होंगे हर यारा विक्षित होगा जम्मु कश्वीर विक्षित होगा भारत विक्षित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हर्याना और जम्मुकेश्बिर की जनता का अभार वेक्त करता हूँ आप सब कार्य करताओं का जितना अभिनंदन करूतना कम है देख के कौने कौने में आज भारतिये जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्ष को पार करते हुए भारतिये जनता पार्टी नी जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मूल में भाजपा के कार करता है भाजपा के कार करताओं का परिश्रम है भाजपा के कार करताओं की त्याग तपस्या है और इसलिए विजे के उत्सों में मुझे बार बार मेरे कायर करताओं की याद आना बहुत स्वाबावित है उनके प्रती अहो भाव देक्त करना मेरा स्वाबावित मन करता है और इसलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिलाकर कदम से कदम मिलाकर लखकी और बढ़ते जाने वाले भारती ये जनसा पार्टी कार करता न रखने वाले है न ठकने वाले है और जुकने का तो सवाली ने होता है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं अभिनन्दन करता हूं देश वाचियों को भी मैं उनके आशिर रिवास के लिए प्रणाम करता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की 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 बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल झाल